परगतिशील बोशपूरी समाज की तरफ से पिर्थक बोशपूरी राज को गठन तथा बोशपूरी भाषा को समीदान के आठवी अनुखसुची में शामिल करने को लेकर समुचे बोशपूरी छेतर में चलाय जा रहे धरना परदशन के करम में समार को जिला एकाई के करकरतों नगर निगम के रानी लच्मी बाई पार्क में एक दिवस्य धरना दिया केंद्रिय भोशपूरी परगतिशील समीती के उपाद्देश प्रोफेसर आर्पी सिंग ने कहा कि भोशपूरी को पिर्थक राज बनाया जाए जिससे भोशपूरी की पहचाना समीता, भोशपूरी विकास और भोशपूरी गोरो की बातें असपश टूरूप से दुनिया के सामने लाई जा सकें दरने में प्रोफेसर आर्पी सिंग, गोविन, देव मरी तिरपाठी, तपन विकास मुखरजी, अंशुमान मुखरजी, डॉक्टर राकेश, अविनौयादो, विवेक तिरपाठी, सहित अनिकार करताश शामिल हुए इस समझ में गोरफ उन्यू समदादा से बात करते हुए डॉक्टर रवी परताप सिंग ने कहा मैं प्रोफेसर और्पी सिंग, उपाध्यक्ष, केंद्रिय भोषपुरी समिती, प्रगतसिल भोषपुरी समाज, लो मुख्य रूप से तीन-चार मांगों को जो भोषपुरी से जुड़ी हुई हैं, तो उसको लेकर के यहां पर इकठे हुए हैं, सबसे बड़ी मांग हम की है कि भोषपुरी राज, प्रतक राज बना रहे जाएं, जिससे कि भोषपुरी पहिचान, भोषपुरी असमिता, भोषपुरी विकास, भोषपुरी गौरों की बातें असपस रूप से दुनिया के सामने लाई जा सकें, सबसे बड़ा संकत आज भोषपुरीया पहिच हम लोग तीस करोन लोग भोशपुरी बोलने वाले पूरी दुनिया में नेपाल के भी चार जिले खाटी भोशपुरी वाले जिले हैं और वहां पर दस जिले ऐसे हैं जहां भोशपुरी बोली जाती है वैसे लेकिन इसके बावजूद भोशपुरी को यहां पर राज्य के र राज्य बनाया जाना चाहिए और भोजपुरी भाषा को उचित सम्मान देना आवर्शक है भोजपुरी संस्कृति को परियाब सही महत्तों देने की आवशकता है और फिर जब यहां के नौजवान को यहां के किसान को अपनी पैचान मिलेगी अपना सौइमान मिलेगा तो स्वेम अपना विकास कर लेगा हमको दुनिया के जामने बिखारी बन करके नौकरी खोजने के लिए जाने के अर जगा अशकता नहीं है हम लोंको दुनिया में दूसरों का उसर देने के लिए प्रयास करना चाहिए हम जो है अपना विकास स्वेम करें अपने बल पर कर सकते है लेकिन हमको अपना सौयमान पईचान ना अत्म विश्रास जड़ाना हो इसको वापस लेना होगा यह भुषपरी क्शेत्र युट्र बाट शेट्रे में दुनिया को सभविता दी है संस्कूत अध peppi sada में डुनिया में बहुत पड़ी संस्कृति की पहिचान बना के रहेंगे अलग राज्य हम अस्थापित करवा के रहेंगे इसके लिए हम हर तरह से प्रयास कर रहे हैं और हम इसके लिए माननी अभारत राश्ट्रपती और प्रधानमंत्री महदे को हम पत्रक दे रहे हैं और हम बार-बार यह प्रयास करते हैं, बार-बार हम धर्ना करते रहें, हमारा निवेदन है कि इसको आम जन और मेडिया परसंस अधिक साधिक समर्थन प्रदान करें, जिससे कि इस ख्षेत्र को एक पैचान और विकास का सही रास्ता मिल सके.